नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप पच्चीस प्रमुख खबर जानते हैं।
सर्वश्रेष्ठ विधायक रामचंद्र चंद्रवंशी विधानसभा स्थापना दिवस पर होंगे सम्मानित। झारखंड विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो के आवासीय कार्यालय में शनिवार को विधायी उत्कृष्टता पुरस्कार चयन समिति की बैठक हुई। इसमें सर्वसम्मति से रामचंद्र चंद्रवंशी को सर्वश्रेष्ठ विधायक चुना गया। बता दें, इन्हें झारखंड विधानसभा के इक्कीसवें स्थापना दिवस बाईस नवंबर पर बिरसा मुंडा स्मृति उत्कृष्ट विधायक सम्मान दो हज़ार इक्कीस से सम्मानित किया जाएगा। इस मौके पर विधानसभा के चयनित कर्मियों को भी सम्मानित किया जाएगा। बता दें, झारखंड के स्पीकर रविंद्रनाथ महतो की अध्यक्षता में विधायी उत्कृष्टता पुरस्कार चयन समिति के सदस्यों की बैठक हुई। इसमें ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम, स्टीफन मरांडी, नीलकंठ सिंह मुंडा, आनंद मोहन, विधानसभा के प्रभारी सचिव सैयद जावेद ने सर्वसम्मति से निर्णय लिया। झारखंड में नक्सलियों ने उड़ाया रेलवे ट्रैक, कई ट्रेनें रद्द। भाकपा माओवादी के भारत बंद के दौरान झारखंड के पश्चिमी सिंहभूम जिले के लोटा पहाड़ सोनुआ के बीच धमाका कर नक्सलियों ने रेलवे ट्रैक को उड़ा दिया। बता दें, धमाके के बाद ही ओवरहेड विद्युत तार नो टेंशन हो गया, जिससे तेज रफ्तार से नोवा से लोटा पहाड़ की ओर जा रही मुंबई मेल ट्रेन घटनास्थल से महज चार किलोमीटर पहले ही खड़ी हो गई। इससे एक सौ दस किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ रही मुंबई मेल बड़ी घटना की शिकार होने से बाल बाल बच गई। सरकारी स्कूलों का समय बढ़ाने के खिलाफ गुरुजी। सरकारी स्कूलों का समय बढ़ाते हुए शिक्षकों को विद्यालयों में अतिरिक्त एक घंटा रुकने से संबंधित जारी आदेश का शिक्षकों के विभिन्न संघों ने विरोध किया है। संघ का आरोप है कि ऐसा करने से पूर्व न तो शिक्षक प्रतिनिधियों के साथ वार्ता की गई और न ही देश के उत्कृष्ट सरकारी विद्यालयों की व्यवस्था का अध्ययन ही किया गया। संघ का कहना है कि शिक्षा का अधिकार कानून में उच्च प्राथमिक स्कूलों के लिए निर्धारित सालाना कार्य दिवस दो सौ बीस और प्राथमिक स्कूलों के लिए दो सौ दिनों के विरुद्ध राज्य के विद्यालय दो सौ बावन दिन संचालित होते हैं। इसके बावजूद स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने आनन फानन में संबंधित आदेश जारी कर दिया। संघ का कहना है कि इक्कीस नवंबर को रांची में प्रस्तावित संघ की राज्य कार्यकारिणी की बैठक में विभाग के इस भ्रामक और दोषपूर्ण आदेश के प्रतिरोध की रणनीति तय की जाएगी। पंद्रह दिसंबर से धान की खरीदारी शुरू होगी। पंद्रह दिसंबर से विभिन्न प्रखंडों के लैप्स में धान की खरीदारी शुरू हो जाएगी। बता दें, पूर्व की तरह इस वर्ष भी धान जैसे ही लैप्स तक किसान लेकर पहुंचेंगे, उन्हें धान की पचास फीसदी कीमत चुका दी जाएगी और धान के राइस मिल तक पहुंचते ही पूरी कीमत किसान के बैंक अकाउंट में पहुंच जाएगी। बता दें, जिला का प्रत्येक किसान अधिकतम दो सौ क्विंटल धान लैप्स में बेच सकता है। जिले में धान कटनी शुरू हो गई है। बता दें, अधिक धान रखने की जगह भी किसानों के पास नहीं होती है। ऐसे में किसानों को पंद्रह दिसंबर का इंतजार है।
शहरी स्वच्छता सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस में झारखंड को नंबर वन का सम्मान। शहरी स्वच्छता सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस में झारखंड नंबर वन बना है। बता दें, नई दिल्ली स्थित विज्ञान भवन में झारखंड को नंबर वन का सम्मान राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने दिया। बता दें, नगर विकास विभाग के सचिव विनय कुमार चौबे ने सम्मान प्राप्त किया। विभिन्न कैटेगरी में राज्य के कई शहरों को सम्मानित किया गया है। बता दें, सफाई के क्षेत्र में जमशेदपुर और जुगसलाई को भी सम्मानित किया गया। किसान आंदोलन में जान गंवाने वाले किसानों के परिजनों को मिले पाँच करोड़, सीएम हेमंत। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कृषि कानूनों को वापस लेने की प्रधानमंत्री की घोषणा पर तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त की है। उन्होंने कहा, यह घोषणा दुर्भाग्यपूर्ण और हास्यास्पद है। मुख्यमंत्री ने कहा कि पूरी भाजपा यह प्रचार करने में जुटी है कि प्रधानमंत्री किसानों के हितैषी हैं। यह तो वही बात हुई कि पहले किसी का गला दबाओ और यदि गला दबाने पर न मरे तो उसे गले से लगा लो और फिर बताओ कि हम आपके हितैषी हैं। ये बातें मुख्यमंत्री ने रांची हवाई अड्डे पर पत्रकारों से शुक्रवार को कही। मैच के दौरान मैदान में घुसने वाले युवक को पुलिस ने जमानत पर छोड़ा। भारत और न्यूजीलैंड मैच के दौरान सुरक्षा घेरा तोड़कर भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा के पास मैदान में पहुंचने वाले युवक को पुलिस ने शनिवार को जमानत पर थाने से छोड़ दिया है। बता दें, युवक का नाम दयानंद कुमार है और वह नवादा के नादरीगंज का रहने वाला है। पूछताछ में उसने बताया कि वह रोहित शर्मा का फैन है, इसलिए वह सिर्फ मैच देखने के लिए नवादा से रांची पहुंचा था। झारखंड में आयोगों व प्राधिकरणों के खाली पद कब भरे जाएंगे? High court. High court ने झारखंड के विभिन्न आयोगों व प्राधिकरणों में लंबे समय से खाली पड़े पदों को भरने को लेकर दायर जनहित याचिका पर सुनवाई की। Chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सुनवाई करते हुए राज्य सरकार को जवाब दायर करने का निर्देश दिया। बता दें, खंडपीठ ने सरकार से पूछा कि आयोग व प्राधिकरणों के खाली पद कब तक भरे जाएंगे, इस बाबत शपथ पत्र के माध्यम से जवाब दायर किए जाएं। आपको बता दें कि इस मामले में प्रार्थी झारखंड हाईकोर्ट के अधिवक्ता धीरज कुमार ने जनहित याचिका दायर की है। झारखंड में पुलिस नक्सली मुठभेड़ में एक नक्सली घायल। झारखंड के रांची जिले के रातू प्रखंड में पुलिस व नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हुई है। इसमें एक नक्सली घायल हो गया है। बता दें, स्थानीय अस्पताल में उसका इलाज चल रहा है। बताया जा रहा है कि गुप्त सूचना पर लातेहार पुलिस ने नक्सलियों के खिलाफ कार्रवाई की। इसमें एक नक्सली भागने में सफल रहा। जानकारी के अनुसार लातेहार पुलिस को नक्सलियों के संबंध में गुप्त सूचना मिली थी। इसी के आलोक में लातेहार पुलिस ने कार्रवाई की और नक्सलियों के खिलाफ कार्रवाई की। झारखंड में कोरोना के बाईस नए मरीज मिले हैं, जबकि सत्ताईस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ सैंतीस है। भारत में दस हज़ार तीन सौ दो नए मरीज मिले हैं, जबकि ग्यारह हज़ार सात सौ सतासी मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख चौबीस हज़ार चौहत्तर है।
कोरोना प्रभावितों के मानसिक स्वास्थ्य पर होगा शोध। कोरोना महामारी से प्रभावित लोगों और उनके परिवारों के मानसिक स्वास्थ्य को लेकर अब शोध किया जाएगा। बता दें, शोध कार्य के दायरे में झारखंड सहित पश्चिम बंगाल, असम व मणिपुर राज्य होंगे। आई सी एम आर ने सी I P को इसकी मुख्य जिम्मेदारी सौंपी है। इसमें रिम्स, सी सी एल व जिला प्रशासन भी सहयोग करेंगे। शोध कार्य का दायरा बढ़ाने के लिए पूर्व क्षेत्र के कुछ अस्पतालों और उस क्षेत्र से जुड़े लोगों से भी जानकारी ली जाएगी। बता दें, पश्चिम बंगाल, असम में तेजपुर व मणिपुर मेडिकल कॉलेज में बनाए गए सेंटर सी I P को जानकारी इकट्ठा कर रिपोर्ट सौंपेंगे। रेल और कोल कंपनियों के खिलाफ भी होगा आंदोलन। झामुमो महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा कि जैसा आंदोलन टाटा जैसी कंपनी के खिलाफ हो रहा है, वैसा ही आंदोलन अपने अधिकार के लिए अब सेल, रेल, कोल कंपनियों और अन्य पी एस यू के खिलाफ भी होगा। बता दें, बरियातू स्थित झामुमो के केंद्रीय कार्यालय में झामुमो महासचिव ने कहा कि किसान आंदोलन की सफलता के बाद अब हम अपने अधिकार के लिए लड़ने को तैयार हैं। पहले पहचान के लिए लड़े थे और अब अपने अधिकार को सुरक्षित करेंगे। गढ़वा में हाथी की मौत। झारखंड में हाथियों का उत्पात कम नहीं हो रहा है। हाथियों के आतंक के बीच गढ़वा जिले के रंका थाना क्षेत्र के भैरी गांव में धान की खलिहान में एक हाथी की मौत हो गई है। बता दें, मौत के कारणों का पता नहीं चल पाया है। वन अधिकारियों के अनुसार पोस्टमार्टम के बाद ही मौत की वजह का पता चल सकेगा। इस बीच जानकारी मिलते ही ग्रामीणों की भीड़ मृत हाथी को देखने के लिए जुट रही है। झारखंड में सी आर पी एफ बहाली के नाम पर युवकों से ठगे सैंतालीस लाख रुपए। सी आर पी एफ में बहाली के नाम पर गुमला, खूंटी और सिमडेगा जिले के तीस युवकों से सैंतालीस लाख पचास हजार रुपये ठग लिए गए हैं। बता दें, पच्चीस आदिवासी युवकों से डेढ़ डेढ़ लाख रुपए लिए गए, जबकि सामान्य वर्ग के पाँच युवकों से दो दो लाख रुपए ठगने का आरोप है। बता दें, ठग सागर वंशीग सरायकेला खरसावां का रहने वाला है। ठग ने सभी तीस युवकों के प्रस्तावित प्रमाण पत्र भी अपने पास रख लिए हैं। चतरा पुलिस ने दस एकड़ में पोस्ते की खेती को किया नष्ट। वशिष्ठ नगर थाना पुलिस ने अभियान चलाकर पोस्ता की खेती को नष्ट किया है। बता दें, थाना के अधिकारियों का दावा है कि करीब दस एकड़ में लगी खेती को इस अभियान के तहत नष्ट किया गया। बता दें, अभियान की शुरुआत पंडरकोला और पसवार वन भूमि की लगी खेती से की गई।
धनबाद जज हत्याकांड मामला। झारखंड हाई कोर्ट ने धनबाद के जज उत्तम आनंद हत्याकांड मामले में सी बी आई की जांच रिपोर्ट से नाराजगी जताते हुए एक बार फिर टिप्पणी की है। Chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत ने मौखिक रूप से कहा है कि भले ही सी बी आई इस मामले के खुलासे को लेकर आश्वस्त हो, लेकिन अब तक की जांच से अदालत का विश्वास हिल गया है। फिलहाल अदालत देखना चाहेगी कि सी बी आई की आगे की जांच में क्या सामने आता है। इसके बाद अदालत ने सी बी आई को अगले सप्ताह इस मामले की जांच रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दिया है। झारखंड ऊर्जा संचरण निगम के खिलाफ कार्रवाई का आदेश। National company law appellate tribunal ने झारखंड ऊर्जा संचरण निगम लिमिटेड को दिवालिया घोषित करने की कार्रवाई शुरू करने की प्रक्रिया आगे बढ़ाई है। काम के एवज में भुगतान नहीं मिलने के कारण रामजी पावर कंस्ट्रक्शन लिमिटेड ने एन सी एल टी कोलकाता में झारखंड ऊर्जा संचरण निगम लिमिटेड के खिलाफ आवेदन दाखिल कर दिवालिया घोषित करने की मांग की थी। तीसरे टी ट्वेंटी मैच के लिए कोलकाता रवाना हुई दोनों टीमें। भारत न्यूजीलैंड टीम का विमान शनिवार को दोपहर दो बजकर चालीस मिनट रांची एयरपोर्ट से कोलकाता एयरपोर्ट के लिए उड़ान भरा। दरअसल टीम को एक घंटे पहले कोलकाता एयरपोर्ट के लिए उड़ान भरना था, लेकिन कार्यक्रम में फेरबदल होने के कारण समय को एक घंटा और बढ़ाया गया। बता दें, एयरपोर्ट पर सबसे पहले न्यूजीलैंड की टीम पहुंची। थोड़ी देर बाद टीम इंडिया के सदस्य पहुंचे। दो बजे उनकी टीम एयरपोर्ट पहुंची। रिम्स के न्यू ट्रामा सेंटर में सेंट्रल इमरजेंसी की शुरू करने की तैयारी। रिम्स के न्यू ट्रामा सेंटर को कोविड सेंटर के दर्जा से मुक्त करने के बाद इस सेंटर में सेंट्रल इमरजेंसी शुरू करने की तैयारी शुरू कर दी गई है। जल्द ही अब ट्रामा सेंटर में इमरजेंसी सेवाएं बहाल हो जाएंगी। इस संबंध में रिम्स निदेशक डॉक्टर कामेश्वर प्रसाद ने बताया कि काफ़ी समय से यहां पर कोरोना मरीजों की संख्या कम रही है, जिसके बाद अब सिर्फ एक फ्लोर पर मरीज को रखा जाएगा। बाकी सभी फ्लोर पर सामान्य गंभीर मरीजों का इलाज हो सकेगा। वकालतनामा एवं शपथ पत्र पर वेलफेयर स्टाम्प लगाना अनिवार्य। राज्य के प्रत्येक वकील एवं नोटरी पब्लिक को अब हर हाल में प्रत्येक शपथ पत्र एवं वकालतनामा पर वेलफेयर स्टाम्प चिपकाना अनिवार्य होगा। इस कानून का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ स्टेट बार काउंसिल विधि सम्मत कार्रवाई करेगी। बता दें, वेलफेयर स्टाम्प चिपकाने की अनिवार्यता पर झारखंड स्टेट बार काउंसिल ने राज्य भर के बार एसोसिएशन को पत्र के माध्यम से सूचित किया है। पत्र में कहा गया है कि प्रत्येक वकील एवं नोटरी को वकालतनामा एवं शपथ पत्र पर पंद्रह रुपये का वेलफेयर स्टाम्प अनिवार्य रूप से चिपकाना है।
खूंटी उपायुक्त खूंटी उपायुक्त शशि रंजन और पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने शनिवार को तोरपा प्रखंड की सुंदरी पंचायत और सामुदायिक भवन खूंटी टोली में आयोजित आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के शिविर का निरीक्षण किया। डी सी ने कहा कि वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन का लाभ, आधार कार्ड सुधार, राशन कार्ड का लाभ, श्रम निबंधन का लाभ, हेल्थ चेकअप, कोविड टीका का लाभ, जमीन से संबंधित ऑनलाइन त्रुटियों का निराकरण, जमीन मापी का मामला, मनरेगा के तहत जॉब कार्ड का लाभ, जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र, प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ, वैसी समस्याएं जिनसे आप जूझ रहे हैं उन सभी का निराकरण इस विशेष शिविर के माध्यम से किया जा रहा है। केंद्र माफी मांगना शुरू करे तो दो हज़ार चौबीस तक रोज मांगनी होगी कांग्रेस। झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कृषि कानूनों को वापस लेने के फैसले का स्वागत करते हुए कहा कि केंद्र सरकार अपनी गलतियों के लिए आज से माफी मांगना शुरू करे तो दो हज़ार चौबीस तक हर दिन माफी मांगनी होगी। वे शनिवार को कृषि कानूनों को वापस लेने के प्रधानमंत्री के फैसले पर अपनी प्रतिक्रिया दे रहे थे। इस दौरान कांग्रेस विधायक दल के नेता सह ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम भी मौजूद थे। कांग्रेस मुख्यालय में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद पूरे वर्ष भर से चल रहे किसान आंदोलन के दौरान शहीद हुए लगभग सात सौ दिवंगत किसानों को श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए राजधानी रांची में कांग्रेस भवन से शहीद अल्बर्ट एक्का चौक तक कैंडल मार्च निकाला गया। धन्यवाद।